नमस्कार, ashoks kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं missi roti. ये साधारणतया तंदूर में बनाई जाती है, यानी मिट्टी के अवन में, लेकिन यहाँ पर हम इसे तवे में बनाएंगे। दोस्तों, रेसिपी वीडियो पसंद आने पर Like ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो Subscribe कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी लिया है बेसन और अब इसमें डाल देंगे एक कटोरी आटा। सेम रेशियो में आटा और बेसन ले लेंगे। केवल बेसन से बनाने में इसको हैंडल करने में दिक्कत होती है, तो इसलिए आटा और बेसन बराबर मात्रा में लिया जाता है। तो इसको हम मिक्स कर देंगे और अब दो चम्मच इसको निकाल लेंगे परोथन के लिए। और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। ये एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज है। और इसमें डाल देंगे ये एक चम्मच कसूरी मेथी। कोई भी पत्तेदार चीज़ डालनी चाहिए। इसमें डाल देंगे नमक, तो आप इसकी जगह पालक भी डाल सकते हैं मेथी की जगह। थोड़ी सी हल्दी डाली और ये डाल दिया अजवाइन आधी छोटी चम्मच, एक कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक डो लगा लेंगे। जैसे रोटी का डो लगाते हैं उसी तरीके से। चूँकि इसमें बेसन है तो ये पानी कम एब्जॉर्ब करता है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल और इसको मसल करके चिकना कर लेंगे। तो इसमें आधा कप के करीब पानी लगा है। तो अब इसे रख देंगे पाँच मिनट के लिए। ज़्यादा देर इसको नहीं रखना है क्योंकि इसमें प्याज है, नहीं तो आटा ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो इसको फिर से हम एक बार गूँथ लेते हैं पाँच मिनट बाद और इसके अब हम पेड़े काट लेंगे।
इसके पेड़े काट लिए हैं। नॉर्मल रोटी से डबल साइज़ के पेड़े लगते हैं इसमें, क्योंकि ये रोटी मोटी होती है। तो अब इसके हम पेड़े बना लेंगे और अब इसको हम बेल लेते हैं। तो इसको पहले हम सूखे आटे में जो हमने निकाला था उसमें लपेट लेंगे और थोड़ा सूखा आटा भी चकले पर फैला देंगे और इस तरीके से थोड़ा सा हाथों से इसको पहले फैला देंगे और उसके बाद अब इसको हम बेल लेंगे। तो इसे नॉर्मल रोटी से डबल मोटाई में बेल लेना है। इसे हाथों से भी बढ़ा सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो ये बेल चुकी है रोटी, अब इसे हम सेक लेंगे। इसे मध्यम आंच पर सेकना चाहिए और ये तवा मीडियम गरम है, इसको हमने डाल दिया है। एक तरफ से हल्का कलर आने पर इसको हम पलट देंगे और इसे हल्के से दबाते हुए हम सेक लेंगे। आंच को मध्यम ही रखना है। और अब इसके ऊपर हम घी लगाएंगे। आप इसके ऊपर तेल, मक्खन, घी जो भी आपको पसंद हो लगा सकते हैं। घी लगाने से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। हम दूसरी साइड से भी थोड़ा घी लगा देंगे। ये रोटी आप वैसे किसी भी दाल या सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हैं, मगर ये खास करके दाल मखनी या फिर कोई पनीर की डिश हो उसके साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है।
तो इस तरीके से ये बढ़िया सी करारी missi roti तैयार हो चुकी है। इसे आप हाथ से भी बढ़ा सकते हैं। दोनों में से जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप उसे कर सकते हैं। तो इसे भी बिल्कुल उसी तरीके से सेक लेते हैं। तो इस तरीके से तैयार हो गई है ये missi roti. तो जब नॉर्मल रोटी खाने का ना मन हो तो बनाइए वाली missi roti. और वीडियो अच्छा लगा हो तो Like कीजिए, चैनल पर पहली बार आए Subscribe कीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।